तो हम लोग का SSC GD special batch चल रहा है, जो त्रिनेत्र बैच है, और इसमें हम लोग अब तक पढ़ चुके हैं इकाई अंक शून्यों की संख्या। आज हम लोग बहुत ही डिटेल से बेसिक बातें करने वाले हैं संख्याओं के बारे में। संख्याओं का थोड़ा सा परिचय आपको दे दिया जाए, Introduction of Numbers थोड़ा सा इनको देख लिया जाए। इसमें क्या होना है, हो सकता है कुछ चीज़ें आप जानते होंगे। मैं ज-, जैसे देखिए रूढ़ संख्या के बारे में जब बातें आती हैं, भाज्य संख्याओं के बारे में, जिसे अब, आ, रूढ़ संख्या मतलब अभाज्य भी कहा जाता है, ये सभी क्या किसको कहे जाते हैं, और भाज्य संख्याओं में सहअभाज्य संख्या, इस प्रकार की चीज़ें जब आती हैं तो हमेशा बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि कौन किस में होगा, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। वो सभी आज के वीडियो में डिटेल्स हम लोग समझने वाले हैं। तो वीडियो को एक बार पूरा ध्यान दीजिएगा, प्राकृत से लेकर के आपको आगे तक पूरा मैं कराने वाला हूं डिटेल में, तो आपको समझ में बहुत अच्छे से आएगा और ये आपके लिए हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा डाउट। तो इसको पूरा ध्यान से देखिएगा। आइए वीडियो को शुरू किया जाए। देखिए संख्याएं जो हैं, नंबर्स, संख्याओं का परिचय ना, नंबर्स जो संख्याएं हैं ये हमारे दिमाग में ज़्यादातर जब आपको याद होगा तो जब आप छोटे होंगे तब हम लोग सिर्फ यही नंबर्स जानते थे कि जैसे आसान भाषा में आप लोगों को छोटे में बताया जाता है कि पाँच में से तीन गया दो, दो में से एक गया एक। और जब हम छोटे में जैसे हमारे सामने कोई ऐसा मिलता था कि तीन में से पाँच गया तो हम कहते जा ये क्या हो गया, तीन गो में से पाँच गो थोड़ी जाता है। हम कहते थे कि ऐसा थोड़ी होता है। लेकिन थोड़ा सा और बड़े हुए तब हमें पता चला कि नहीं, तीन में से भी पाँच जाता है और यहाँ पे माइनस दो आ जाता है। तो एक निगेटिव संख्याओं से हम लोग को पाला पाला आगे बढ़े। तो फिर थोड़ा सा और क्लास आगे बढ़ते गए तो हम लोग ऐसे समझते चले गए थे कि देखिए यहाँ पे क्या होता है, अगर एक्स स्क्वायर बराबर सोलह दिया गया हो तो हम लोग एक्स बराबर प्लस माइनस अंडर रूट सोलह कह देते हैं और इसको हम लिख देते थे प्लस माइनस चार। ये क्या हम लोग ये अभी जानने वाले नहीं हैं, मैं आपको जगह पर लेकर आ रहा हूँ कि क्या जानने वाले हैं, थोड़ी सी कुछ बातें मैं समझा रहा हूँ। ये हम लोग समझते थे और हम लोग कहते थे कि x का वैल्यू प्लस माइनस चार हो गया। लेकिन जब थोड़ा और बड़े क्लास में गए, यानी कि इलेवेंथ में आप जब गए, ग्यारहवीं क्लास में अगर आप पढ़े होंगे, जो सब लोग नहीं भी किए होंगे क्योंकि ये टेंथ लेवल के एग्जाम है तो बहुत फॉर्म भरे होंगे, तो एक बार मैं वो हिंट दे देता हूँ। तब आपको इलेवेंथ में जाने के बाद पता चलता है कि कुछ इस प्रकार की भी संख्याएं होती हैं। टेंथ में आप पढ़े होंगे बाबू, टेंथ में तो आप पढ़े ही हैं तभी तो यहाँ पे आए हैं। तो टेंथ में आप पढ़े होंगे कि जैसे ही इधर निगेटिव संख्या आ जाता था रूट के अंदर तो हम लिख देते थे द्विघात समीकरण। अगर आप पढ़े होंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो उसमें हम क्या करते थे, लिख देते थे इसके मूल वास्तविक नहीं होंगे, और यहीं पे सवाल को रोक दिया करते थे।
क्यों? क्योंकि वहाँ तक हम जानते ही नहीं थे कि इसका कुछ होता था। हम बस इतना जानते हैं कि भाई रूट के अंदर निगेटिव आएगा तो इसका कोई अर्थ नहीं है। लेकिन जैसे ही आप इलेवेंथ में आए, थोड़ा सा आगे के क्लास में आए, तब आपको पता चला कि नहीं, ये भी होते हैं और ये एक दूसरे नंबर्स, एक अलग टाइप के नंबर्स कहलाते हैं, एक दूसरी संख्याएँ कहलाती हैं। तो वो क्या कहलाती हैं, उस दिन सब चीज़ों के बारे में हम लोग देख रहे हैं। ये नहीं पढ़ना है हम लोग को, लेकिन यहाँ पे मैं समझा दूंगा कि इसके लिए क्या नेम दिया गया है, क्या चीज़ें दी गई हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं, संख्याओं को समझते हैं कि क्या क्या और कैसे कैसे। अब हमारे पास आ गए नंबर्स। नंबर्स कैसे हैं? तो सबसे पहले एक बात बता दूं, आप जितने भी चीज़ों को जाने हैं वो सब कुछ वास्तविक संख्याएं होते हैं। अब तक जितने भी चीज़ें पढ़े हैं हम लोग, वो सभी वास्तविक संख्याएं। इसका एक अपना भाई भी है जो इमेजिनरी नंबर यानी कि काल्पनिक संख्याएं संख्याएं होती हैं, और इन दोनों के ऊपर जो जाता है वो कॉम्प्लेक्स नंबर यानी कि सम्मिश्र संख्या है। तो एक बार उसी हिसाब से ये कॉम्प्लेक्स नंबर्स को समझ के ही मैं इसको दो भागों में आपको दिखा देता हूँ। एक हो जाता है आपका रियल नंबर्स, रियल नंबर्स यानी कि वास्तविक संख्याएं। क्या हो जाते हैं? वास्तविक संख्याएं, जो अक्सर आप लोग पढ़ते आए हैं, आज तक पढ़े हैं। और एक इसका हो जाता है इमेजिनरी नंबर, इमेजिनरी नंबर जो कि होते हैं काल्पनिक संख्याएं, इमेजिनरी नंबर्स। यहाँ पे नंबर्स को भी लिख दिया जाए। ये क्या होते हैं? काल्पनिक संख्याएं, ठीक है, ये काल्पनिक संख्याएं होती हैं। तो इसके बारे में बाबू हमें तो पढ़ना ही नहीं है, पहली बात इसके बारे में हमें नहीं जानने हैं, हमें वास्तविक संख्याओं के बारे में ही जानना है, वास्तविक संख्याएं, ठीक है, इन्हीं के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, यानी कि रियल नंबर्स में पूरा लिख देता हूँ यहाँ पे। और जितना आपका काम होना है सिर्फ इसी पे होना है, और आप अभी तक जितना पढ़े भी हैं सिर्फ यही पढ़ते हैं। इलेवेंथ में जब आप होते हैं तो एक कॉम्प्लेक्स नंबर आता है जब चैप्टर, तब आप इमेजिनरी नंबर्स का बात करते हैं। और इसके अंतर्गत कौन आता है, तो मैंने आपको जो पहले बताया कि जैसे रूट के अंदर निगेटिव जब शुरू होता है माइनस वन, तब एक नया शब्द का हम लोग का निर्माण होता है आयोटा, और इन सबसे चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। तो फिलहाल इसका यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, तो मैं झूठ मूठ का इसमें टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ, आपको लेकर आता हूँ अपने जगह पे। अब ये जो रियल नंबर है, रियल नंबर्स हैं, जो वास्तविक संख्याएं हैं, इनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया। इनको कितने भागों में बाबू डिवाइड किया गया है? दो भागों में। इनको हम लोग दो भागों में डिवाइड कर देंगे। एक हो जाएगा आपका परिमेय संख्या यानी कि रेशनल नंबर्स, एक तो हो गया आपका रेशनल नंबर्स, ठीक है, ओके, और दूसरा हो जाएगा आपका इरेशनल नंबर्स, इरेशनल नंबर्स, ठीक है। एक तो हो गया रेशनल नंबर्स और दूसरा हो गया आपका इरेशनल नंबर्स। रेशनल नंबर क्या? परिमेय संख्या जिसे हिंदी में कहा जाता है, परिमेय। देखिए संख्याओं के बारे में है, थोड़ा सा मैं आपको सबको डिटेल करूंगा, ठीक है, ताकि ये हमेशा के लिए क्लियर हो जाए। इसलिए मैं थोड़ा सा आज एकदम बेसिक क्लास लेकर के आया हूँ। और एक हो जाएगा अपरिमेय संख्याएं, अपरिमेय संख्याएं, ठीक है। तो परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं। अब जो बात है, अब हमें जो जरूरत पड़ने वाले हैं यही रियल नंबर से ही चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। अब इसमें ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है। अब इसमें सबसे ज़्यादा कौन आएगा, तो सबसे ज़्यादा इसके बारे में हम लोग पढ़ना है। इसी में सब कुछ है, क्या क्या है, तो इसी में सारा खेल है। तो ये सभी छोड़कर मैं इसके बारे में एक बार यहाँ पर लिखता हूँ और फिर डिटेल में हम लोग एक एक चीज़ों को समझेंगे। इसमें अंदर आपको पढ़ना है, इंटीजर्स को पढ़ने हैं। इंटीजर्स में अगर देखा जाए तो पॉजिटिव इंटीजर्स, निगेटिव इंटीजर, यानी कि पूर्णांक जो होते हैं, धनात्मक पूर्णांक, ऋणात्मक पूर्णांक, इसी के अंदर सब इवन नंबर्स और नंबर्स सब कुछ इसके अंदर आने वाला है, ठीक है। प्राइम नंबर्स, को प्राइम नंबर्स, जितने भी चीज़ें हैं हम लोग इसके अंदर देखने वाले हैं। तो आइए थोड़ा सा उन चीज़ों को अब एक एक करके मैं शुरू करता हूँ। बाकी ये चीज़ों को लिखने का आगे एक एक जब फिर बताना है तो इस तरह से दो बार मेहनत क्यों करना और आपका भी टाइम दो बार क्यों लगाना, मैं लिखते चलूँगा और वह सभी रेशनल नंबर्स के अंदर ही आते जाएंगे। जब इरेशनल होगा तो मैं खुद ही बता दूंगा। तो यानी कि अंदर अभी मैं जो भी एक एक पॉइंट को समझाऊंगा वो सब के सब रेशनल नंबर्स यानी कि परिमेय संख्याएं के अंदर ही आने वाली है वो सभी बातें। तो चलिए एक एक पॉइंट को शुरू करते हैं और उनके डेफिनेशन से उनके चीज़ों को समझना शुरू करते हैं कि वो दिया हो तो क्या हो, कैसे होगा, वो समझते हैं। तो इसमें सबसे पहले और जो सबसे प्यारा सबसे दुलारा जो पहले नंबर आता है वो हो जाता है जानने वाला, जो समझना। अब यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं पहले पॉइंट्स को अपने लेकर, वो हो जाता है, आप जानते हैं प्राकृत संख्या। क्या हो जाता है बाबू? प्राकृत संख्याएं, प्राकृत संख्या। और प्राकृत संख्या क्या हो गया, यानी कि natural numbers, natural number, natural number. अब यहाँ पे एक बात खास ध्यान दीजिएगा, जब बहुत सारी संख्याओं के बारे में हम लोग बात करेंगे तो नेचुरल नंबर्स कह सकते हैं और यहाँ पे संख्याएं कह सकते हैं। एक एक का बात होगा तो प्राकृत संख्या और खाली नेचुरल नंबर, तो बात एक ही है, इसमें ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है कि ये ए और उधर एस वाले से कोई कन्फ्यूजन नहीं, ये सब आप लोगों को पता है, तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं। अब समझते हैं कि प्राकृत संख्याएं क्या है। तो प्राकृत संख्याओं को समझने के लिए कुछ भी नहीं करना है, बस ये कह देना है कि बाबू गिनती गिनिए, खड़े हो जाइए, गिनती गिनना शुरू करिए। तो किसी से भी जब हम लोग कहेंगे गिनती गिनिए तो वो क्या कहेगा, एक दो तीन चार पाँच। इंग्लिश में गिनने वाला होगा तो कहेगा वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसा तो कहेगा नहीं एक डेढ़ पौने दो दो ढाई पौने तीन, ऐसा तो कोई गिनेगा नहीं। और ना ही कोई ऐसे कहेगा कि जीरो एक सवा डेढ़ पौने, ऐसा कोई कुछ नहीं कहने वाला है। हम लोग कोई भी को कहा जाए, एक छोटे से बच्चे को भी कहा जाए हाँ खड़े हो जाओ गिनती गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ऐसे ही पढ़ने वाला है। तो ये जो है गिनती की संख्या, यानी कि जिन संख्याओं से हमारा गिनती प्रारंभ होता है, शुरू होता है, वही हमारी प्रकृत संख्याएं होती हैं। यानी कि आसान भाषा में गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं। अब पूरा पूरा डेफिनेशन यहाँ पे नहीं लिखने वाले हैं, आप लोग का टाइम भी वेस्ट होगा मैं और झूठ मूठ का वीडियो लंबा जाएगा। यानी कि मेन इसका जो पंच लाइन, जो मेन लाइन हुआ वो क्या हुआ बाबू, गिनती की संख्या। बस क्या हुआ, गिनती की संख्या, ये ध्यान रखना है। और यही हमारी प्राकृत संख्याएं होती है। Counting numbers, counting numbers are called natural numbers. अब एक गिनती की संख्या क्या होती है, तो एग्जाम्पल में लिखते हैं, जैसे इसके अंदर क्या आ जाएगा तो हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः कोमा डॉट डॉट डॉट, और ये कहाँ तक जाएंगी, तो इनफाइनाइट, जहाँ तक आप गिनती गिन सकते हैं। और इसका मतलब ये नहीं कि आपको मात्र दस तक या सौ तक गिनती आता है तो आप कहेंगे कि सर कहते हैं कि जहाँ तक आप गिनती गिन सकते हैं वही प्राकृतिक संख्या, मुझे तो सौ तक गिनती आती है तो इसका मतलब सौ तक ही है, ऐसा नहीं। आपको नहीं आता है तो इसका मतलब ये नहीं कि प्राकृतिक संख्या खत्म हो गई। यानी कि ये इनफाइनाइट है, अनंत है, जहाँ तक आप पहुँचेंगे उससे एक ज़्यादा जरूर है। अनंत कहने का अर्थ ही इसलिए है कि आप जितना भी जाएंगे उससे एक ज़्यादा तो ज़रूर है, यानी कि कभी भी हम उसके एंडिंग पॉइंट पे नहीं पहुंच सकते हैं, अनंत तक है, ठीक है, इनफाइनाइट चलते चला जाएगा। अब आता है इसी के साथ साथ में, इसी के आसपास में एक दूसरा नंबर जिसे हम लोग कहते हैं बाबू पूर्ण संख्याएं। क्या कहते हैं, पूर्ण संख्याएं। पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं, तो ये हो गए अपने होल नंबर्स। इसके नाम में ही बहुत कुछ छुपा हुआ है, पूर्ण संख्याएं कह रहा है, होल नंबर्स। अच्छा, ये नंबर्स अधूरे था क्या, ये नंबर्स अधूरे थे क्या कि एगो नया से आ गया हम लोगों के पास पूर्ण संख्या, यानी पूरा होने के लिए कुछ दूसरे की जरूरत पड़ गया क्या, ये नंबर अधूरे थे क्या? नहीं, ये नंबर भी ठीक थे, लेकिन गिनती प्रारंभ करने का होल यानी पूरा नहीं हुआ था। क्यों? क्योंकि इसमें एक की कमी रह गई थी और वो थी।
जीरो की कमी। किसकी कमी रह गई थी बाबू? जीरो की। यानी कि जब इस गिनती की संख्या में इस जीरो को भी शामिल कर लिया जाए, इस परिवार में इसको भी मिला दिया जाए, तो ये जो परिवार बनता है वो बन जाता है पूर्ण संख्याएं। ये परिवार कैसा बन जाता है? पूर्ण संख्याएं। और ये भी अनंत तक जाएगा, क्योंकि ये अनंत तक था, इसी परिवार में इसको मिलाया गया। यहाँ पे खास बात, यहाँ पे खास बात, सभी प्राकृत संख्याएं पूर्ण संख्याएं हो सकती हैं, होती हैं। सभी प्राकृत संख्याएं पूर्ण संख्याएं होती हैं, हो सकती हैं, परंतु सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृत संख्याएं होंगी ये कोई नेसेसरी नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है। सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृत संख्याएं भी हों ये कोई ज़रूरी नहीं है। क्यों? क्योंकि एक जीरो जो है वो पूर्ण संख्याएं तो हैं पर प्राकृत संख्या नहीं है। यानी कि सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृत संख्याएं नहीं हो सकती, हो भी सकती हैं, कुछ कुछ हो सकती हैं, कुछ नहीं भी हो सकती। हालांकि इसमें कुछ का भी बात नहीं है, बस एक जीरो जो है इसी वजह से ये सब प्राकृत संख्या के लिस्ट में नहीं आ सकता है, इसको छोड़ के आ सकता है। लेकिन सभी प्राकृत संख्याएं चूंकि ये नंबर्स इसमें हैं तो सभी प्राकृत संख्याएं पूर्ण संख्याएं हो सकती हैं, होती हैं, नो डाउट। ये बात हुआ। अब इसके बाद एक आता है अपना, इसी के साथ साथ चलते चलते डुगुरते डुगुरते एक और आ जाता है पूर्णांक, जो इंटीजर्स हैं। अच्छा, पूर्णांक क्या बात है, इंटीजर्स। ये कहेगा कि मुझे क्यों छोड़ रहे हो आप लोग, भाई मैं भी तो हूँ इसी लिस्ट में। अब इंटीजर्स क्या है, पूर्णांक, इसके नेम में ही छुपा है पूर्णांक, पूर्ण अंक, पूर्ण प्लस अंक, पूर्णांक, पूर्णांक है इंटीजर्स। अब ये इंटीजर्स क्या है, अब इंटीजर्स को कैसे हम लोग समझेंगे, तो देखिए पूर्णांक जो है, जितने भी ये होल नंबर्स हैं, जितने भी ये पूरी संख्याएं हैं, ये तो इसमें शामिल हैं ही, जैसे जीरो, एक, दो, तीन, चार, डॉट डॉट डॉट। इसके साथ साथ इनके योज्य प्रतिलोम को भी लिया जाए। अब ये योज्य प्रतिलोम कौन सा शब्द है भाई? अरे योज्य प्रतिलोम में घबराने वाली बात नहीं है, सिंपल साहब है। पाँच का योज्य प्रतिलोम माइनस पाँच होता है, माइनस तीन का योज्य प्रतिलोम तीन होता है, दो का योज्य प्रतिलोम माइनस दो, यानी कि प्लस वाला है तो माइनस कर देना है, माइनस वाला है तो प्लस कर देना है। सिंपल सा आसान भाषा में बताऊं तो योज्य प्रतिलोम का डेफिनेशन में घुसने की जरूरत नहीं है, बस जितना काम है उतना ही ले लिया जा रहा है, ठीक है। तो और इससे भी नहीं समझ में योज्य प्रतिलोम से सोचा जाए ये क्या हो गया योज्य प्रतिलोम, ये नया शब्द छोड़ दीजिए, भूल जाइए योज्य प्रतिलोम को, कुछ मत याद रखिए। इतना ध्यान रखिए कि ये जो पूर्ण संख्याएं हैं इन संख्याओं को ले लिया जाए और इन्हीं के साथ निगेटिव के चिन्ह के साथ और भी संख्याओं, इन्हीं के, इन्हीं सभी संख्याओं को निगेटिव चिन्ह के साथ, जैसे एक प्लस में था तो माइनस के साथ, दो प्लस में था तो फिर माइनस के साथ, तीन प्लस में था तो फिर माइनस के साथ भी ऐसे लेते लेते डॉट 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 इनफाइनाइट तक इधर भी आ जाएं तो ये जो पूरा परिवार बनेगा ये पूर्णांक का परिवार होगा। ये जो पूरा परिवार बनेगा वो क्या बनेगा? पूर्णांक का एक परिवार, यानी कि इनफाइनाइट से चलते हुए minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, dot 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 infinite तक, यानी कि इधर भी अनंत से आ रहा है, उधर भी अनंत तक जा रहा है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि भाई यही इधर अनंत तक है और मैंने कहा कि उन सब में निगेटिव साइन अगर लगा दी जाए, माइनस यानी ऋणात्मक चिन्ह लगा दिए जाए तो वो सब भी भाई, तो जितना इधर अनंत था तो इधर भी माइनस में अनंत तक जाएगा, तो ये सभी पूर्णांक कहलाते हैं। ठीक है, अब इस पूर्णांक में इनको दो भागों में बांटा गया है, आइए उसको देखते हैं और ये दो भागों में कैसे है, उसके बाद और भी चीज़ों को समझते हुए चलते हैं। मैंने पहले ही कहा कि हम लोग का ये क्लास काफ़ी बेसिक होने वाला है, लेकिन ज़रूरी है। एक बार जिसको भी ये सब संदेह रहता है, अभी आगे अभाज्य संख्याओं में और सब बहुत सी चीज़ें हैं जिसमें हमेशा कन्फ्यूजन रहता है, तो इसको क्लियर कर लेना बहुत ही अति आवश्यक है और ज़रूरी है। तो आइए समझते हैं पूर्णांक के बारे में थोड़ा और डिटेल में ध्यान देंगे। तो हमारा क्या है पूर्णांक यानी कि इंटीजर्स। अब इंटीजर्स को दो भागों में बाबू बांटा गया, एक तो हो गए पॉजिटिव इंटीजर्स, एक तो हो गए पॉजिटिव इंटीजर्स यानी कि धनात्मक पूर्णांक, पॉजिटिव इंटीजर्स, और एक दूसरा हो गया निगेटिव इंटीजर्स। क्या हो गया? निगेटिव इंटीजर्स यानी कि ऋणात्मक पूर्णांक। क्या हो गए? निगेटिव इंटीजर्स। ये हो गया धनात्मक पूर्णांक, ठीक है, और ये हो गया ऋणात्मक पूर्णांक, ठीक है। ये दो भागों में हम लोग को इसको बांट दिया गया। अब धनात्मक पूर्णांक क्या हो गए? तो जो प्रकृत संख्याएं थी ना वही सब इसमें आ जाएंगी, यानी कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, डॉट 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 इनफाइनाइट तक। तो ऋणात्मक क्या हो गए? तो इन्हीं में निगेटिव साइन के साथ जो हो गया माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, ऐसे डॉट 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 इनफाइनाइट तक। अब तो गड़बड़ हो गया, जा जीरो तो इसमें कहीं दिख ही नहीं रहा है। धनात्मक पूर्णांक में एक दो तीन चार चार पाँच आप लिख दिए, इधर माइनस एक दो तीन चार पाँच लिख दिए, और आपने तो कहा था कि हमारा पूर्णांक जो है वो dot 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 minus three minus two minus one zero one two three dot dot dot, ये तो सब होता है, ये सभी इंटीजर्स हैं, तो इसके साथ ये भेदभाव क्यों जीरो का है छोड़ दिया गया? तो बाबू जीरो को ना ही धनात्मक पूर्णांक में लिया जाता है और ना ही ऋणात्मक पूर्णांक में। जीरो ना धनात्मक पूर्णांक है ना ऋणात्मक पूर्णांक, ठीक है। Zero neither positive integers nor negative integers, ना वो धनात्मक में आएगा ना ऋणात्मक में आएगा, इस बात का ध्यान रखेंगे। ओके, तो ये बेसिक बातें हैं, इसको एकदम ध्यान रखिएगा। तो इन दोनों को साइड किया गया, इधर से इधर साइड किया गया, इधर से इधर, ये इसका एक बाउंड्री है, एक मिड पॉइंट है, ठीक है, यानी कि एक सेंटर में है, ये दोनों में किसी किसी में नहीं आएगा। और वैसे भी जीरो के लिए चाहे आप कहीं भी लिखे हो, जीरो में गुणा ही अगर करना हो तो जीरो हो या माइनस जीरो हो, ऐसा तो कुछ होगा नहीं, वो सिंपली उसको अपने आप में अपने रूप में रंग देगा, जीरो को जीरो ही बना देगा, किसी भी से मल्टीप्लाई यहाँ पे हो रहे हैं तो यहाँ भी कंडीशंस हैं किसी से मल्टीप्लाई हो रहा है। खैर उस क्लास में हम लोग नहीं जाएंगे क्योंकि यहाँ भी बहुत सारी बातें होती हैं, ठीक है, बहुत अभी चीज़ें अलग अलग होती हैं। फिलहाल हम लोग जिस ट्रैक पे हैं उसी पे रहते हैं, इसके लिए कभी उस सब डिटेल क्लास करना हो तो वो भी मैं कर दूंगा। हमेशा हम नहीं, हमेशा जीरो का भाग वाला जो लफड़ा होता है वो हर बार सही नहीं होता है, कुछ उसमें भी हेर फेर होते हैं। चलिए फिलहाल आइए अपने जगह पे आते हैं हम लोग। तो क्या हो गया कि ये हो गए हमारे पूर्णांक, और ये हो गए धनात्मक पूर्णांक, और ये हो गए ऋणात्मक पूर्णांक। अब आते हैं हमारे बहुत छोटे छोटे शब्दों को आप लोग सुने होंगे कि सर इवन नंबर्स है, ऑड नंबर्स है, प्राइम नंबर्स है, ये सब even numbers, even numbers, even numbers यानी कि ये क्या है, सम संख्याएं, इवन नंबर्स यानी कि सम संख्याएं, सम संख्याएं, ये क्या है, सम संख्याएं। सो इसमें कोई बहुत बड़ा गणित नहीं है, आप भी जानते हैं, छोटी बात है। जिस संख्या में दो से पूरी पूरी भाग लग जाए, ये पूर्ण पूरी भाग लगने का अर्थ क्या, दो से तो सब में भाग लगता है। अच्छा एक बात बताइए, क्या पाँच में दो से भाग नहीं लगता है क्या? बिल्कुल लगता है। दो दशमलव दो दूना चार और दो पच्चीस दस नहीं होता है। ये पाँच से आप जब दो से भाग देते हैं, दो दूना चार, पाँच में चार गया एक दशमलव जीरो दो पच्चीस दस, दो से इसमें भाग लगता है कि नहीं? सब में लगता है। तो क्या पाँच हमारा इवन नंबर्स होगा? नहीं। इसीलिए तो एक शब्द का इस्तेमाल किया जाता है कि जिस संख्या में दो से पूरी पूरी भाग लगे, यानी कि दशमलव के बाद ये टूटा फूटा सा नहीं होना चाहिए, ये पॉइंट उसमें नहीं घुसना चाहिए, वो टूटना नहीं चाहिए, पूरी तरह से कटना चाहिए। जैसे चार बट्टे दो, दो दूना चार, छः बट्टे दो हुआ तो छः में दो से भाग लगा, दो तिया छः, पूरी तरह से कटाना, इसमें कोई पॉइंट कोई भी हेरफेर नहीं हुआ। आसान भाषा में अगर छः चीज़ों को, छः चीज़ आपके पास है और दे दिया जाए तीन आदमी को बांटने के लिए, तो आप दो दो को आराम से बांट सकते हैं, उसमें कोई बांट तोड़ना नहीं पड़ेगा, काटना नहीं पड़ेगा। लेकिन पांच चीज़ों को दो आदमी में बांटने के लिए कहा जाएगा तब तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना, दो पॉइंट फाइव, दो पॉइंट फाइव करना पड़ेगा। लेकिन छः चीज़ों को दो आदमी में बांटना हो तो तीन तीन बांट सकते हैं, या तीन आदमी को बांटना हो तो दो दो भी बांट सकते हैं, बात एक ही है। तो फिलहाल यहाँ पे दो आदमी से मतलब है। तो इवन नंबर्स आसान भाषा में जिन संख्याओं में दो से पूरी पूरी भाग लग जाती हैं वो हमारी सम संख्याएं होती हैं। और ये कैसे हो गई, दो चार छः आठ दस डॉट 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 इनफाइनाइट तक। और इसी के तुरंत बाद है हमारा ऑड नंबर्स यानी कि even numbers, sorry odd numbers यानी कि विषम संख्याएं। विषम संख्याएं नाम में ही क्लियर हो गया, ऑड नंबर्स का रहा है ना, विषम संख्याएं, तो जो जहाँ कहे उसको उल्टा। जिन संख्या में दो से पूरा पूरा भाग नहीं लगता हो वो विषम संख्या है, जिसमें दो से पूरा पूरा भाग लगे वो सम हो गया, तो जिसमें नहीं लगे वो विषम होगा। जैसे क्या हो जाएगा, एक, तीन, पाँच, सात, डॉट डॉट डॉट, ये भी इनफाइनाइट तक हो जाएंगे। तो ये छोटी सी बातें हैं। अब आइए हम लोग ये जान लेते हैं अभाज्य, ये जो प्राइम नंबर्स है ना, इनमें बड़ी कंफ्यूजन होता है, इनको भी थोड़ा समझते हैं वो क्या है और कैसे हैं। आइए, तो क्या है हम लोग का अभाज्य संख्याएं। अभाज्य संख्या, अच्छा अभाज्य में ही एक शब्द आता है एक और जिसमें हमेशा लोग कंफ्यूज, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो है रूढ़ नंबर्स, रूढ़ संख्याएं। तो अभाज्य कहे या रूढ़ कहे, रूढ़ संख्याएं, ठीक है, दोनों एक का ही बात हो रहा है, कोई अलग अलग नंबर्स की बातें नहीं होती हैं। यानी कि किसका इंग्लिश में क्या हो गया, प्राइम नंबर्स। तो प्राइम नंबर्स क्या होता है ये एकदम से क्लियर है। प्राइम नंबर्स थोड़ा सा समझ जाइए, इसमें बड़ी कंफ्यूजन होता है, तो ध्यान देंगे। ऐसी सबसे पहले तो इसको डेफिनेशन में ही मैं आपको एक क्लियर करना चाहता हूँ, इसी में आप ध्यान रखेंगे। एक से बड़ी वह प्राकृत संख्या है, एक से बड़ी वह प्राकृत संख्या है जिसमें एक और स्वयं के अलावा, यानी कि एक और खुद के अलावा किसी और से भाग ना लगे। इसको बोलने का एक और तरीका हो सकता है, एक से बड़ी वह प्राकृत संख्याएं जो एक और स्वयं के अलावा किसी और से विभाजित ना हो। देखिए वहां पे मैंने बोला जिसमें, यहाँ पे मैंने बोला जो, तो शब्दों में जैसे हेर फेर होगा उधर विभाजित होना हो जाएगा या भाग ना लगे, ठीक है, दोनों में फर्क होगा। कंफ्यूज ज़्यादा मत होइए, मैं आपको एक बार आराम से यहाँ पे पहले लिखता हूँ। मैंने कहा प्राकृत संख्या एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, मैंने कुछ नंबर्स लिए। एक से बड़ी सबसे पहले एक का रास्ता कट गया, क्योंकि मैंने डेफिनेशन में ही बोला एक से बड़ी वह प्राकृत संख्या, एक का तो कहानी पहले ही खत्म हो गया। एक से बड़ी वह प्राकृत संख्या है जिसमें एक और स्वयं के अलावा किसी और से भाग ना लगे। इसको दूसरे तरीके से, जिन संख्याओं के केवल दो गुणनखंड, दो फैक्टर्स होते हैं, वही हमारा रूट संख्याएं होती हैं। उसके कितने होंगे, दो ही फैक्टर होंगे, दो से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, दो से ज़्यादा है तो वो नहीं है। तो ये भी एक तरीका है आसानी से समझ। जैसे दो है <coughs> तो दो में एक से भाग लगेगा और फिर खुद एक बार इसी से यानी कि दो से भाग लगेगा, तो ये हो सकता है अभाज्य संख्या यानी कि रूट संख्या, प्राइम नंबर्स हो सकता है। तीन पे फोकस करेंगे तो इसमें भी एक से लगेगा और तीन से लगेगा। <coughs> जब आप चार पे फोकस करेंगे तो इसमें एक से लगेगा, दो से लगेगा और फिर चार से लगेगा। क्या हो गया, दोनों डेफिनेशन को ये उल्टा कर गया कि एक और स्वयं के अलावा किसी और से भाग ना लगे, लेकिन ये तो किसी और से भी भाग लग रहा है तो भी फेल। अगर दूसरे तरफ से सोचेंगे आप कि जिसके केवल दो गुणनखंड हो, यहाँ पे एक गुने दो और दो गुने एक बस दो होता था, लेकिन यहाँ पे एक दो और चार तीन निकल गया तो ये फेल हो गया यहाँ पे भी, तो इस केस से भी ये फेल हो गया। ठीक है, तो इसी तरह से अब हो क्या क्या जाएंगे इसमें, आपको दो हो जाएगा, आपको तीन हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, आपको सात हो जाएगा, नौ होगा क्या? नौ नहीं हो सकता है, नौ नहीं हो सकता है क्योंकि इसका एक से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा और नौ से भी, और इसने इस रूल को छोड़ दिया कि दो से ज़्यादा गुणनखंड नहीं होना चाहिए या एक या स्वयं के अलावा किसी और से विभाजित नहीं होना चाहिए, लेकिन ये तो नौ से तीन से भी हो रहा है तो ये भी फेल हो जाएगा। सात के बाद देखिए बारे ग्यारह आ जाएगा, फिर तेरह आ जाएगा, इसी तरह डॉट डॉट डॉट, फिर पंद्रह नहीं होगा, फिर सत्रह आ जाएगा, ऐसे जाएगा। ठीक है, तो ये ध्यान देना है। अब इस अभाज्य संख्या में कंफ्यूजन जो होता है वो कहाँ हो जाता है कि दो जब दिया रहता है ना तो हमारे दिमाग में चलता है ज़्यादातर अभाज्य संख्या तो सब विषम ही होती है। अभाज्य संख्याएं सब विषम ही होती हैं, एक दो को छोड़कर, एक दो को छोड़ दिया जाए तो बची हुई सभी संख्याएं विषम है। तो क्या आप कह सकते हैं कि सभी विषम संख्याएं अभाज्य संख्याएं होती हैं? नहीं, ऐसा हम नहीं कह सकते हैं, और ऐसा कहेंगे तो गलत होगा क्योंकि नौ तो नहीं आया था, पंद्रह तो नहीं आना है, इक्कीस को तो नहीं आना है, सत्ताईस को तो नहीं आना है, और ये सभी विषम संख्याएं हैं। यानी कि ये बात आप कभी नहीं कहेंगे कि सभी विषम संख्याएं अभाज्य संख्याएं होती हैं। हाँ, दो को छोड़कर बचे हुए सभी अभाज्य संख्याएं विषम हो सकती हैं। तो ये सभी बातों को ध्यान देना है। दो इकलौता ऐसी सम संख्या है जो अभाज्य भी है, यानी कि रूट संख्या भी है। दो इकलौता ऐसा नंबर है जो इवन नंबर भी है और प्राइम नंबर भी है, इस बात का ध्यान देना है। और क्यों? क्योंकि वो इसके जो कंडीशंस हैं, जो शर्तें हैं, उसको ये संतुष्ट कर रहा है, क्योंकि इसमें एक और दो के अलावा किसी और से भाग नहीं लग रहा है तो इसमें काम करेगा। तो अब इसी बात के बाद आ जाता है अभाज्य के बाद ही आ जाता है भाज्य संख्या। जब अभाज्य देख लिए तो भाई कुछ भाज्य भी होगा। भाज्य यानी कि इसे हम लोग बहुत बार यौगिक संख्याएं भी कहे कहे जाते हैं, यौगिक संख्याएं जैसे उसको रूट संख्याएं कहे जाते हैं, उसी तरह इसको यौगिक संख्याएं भी कही जाती हैं। ठीक है, और इसका इंग्लिश में हो जाएगा हमारा कंपोजिट नंबर्स। ठीक है, कंपोजिट नंबर्स। अब कंपोजिट नंबर्स क्या है ये समझिए।
कुछ नहीं, यहाँ पे जो बच गए वो कंपोजिट नंबर्स हैं, यानी कि जो प्राकृत संख्याएं लिखी गई हैं तो जो बच गई वो ये होगा। लेकिन इसमें भी बात वैसे ही आता है, एक से बड़ी वह प्राकृत संख्याएं जिसमें एक और स्वयं के अलावा किसी और से भी भाग लगे। अब की बार बातें को ऐसे चेंज करना है, एक और स्वयं के अलावा किसी और से भी भाग लगे, या यूं कहिए कि जो एक और स्वयं के अलावा किसी और से भी विभाजित हो, वो हो जाएगा यौगिक संख्याएं। ठीक है, यानी कि वही कंपोजिट नंबर होगा। या इसको फैक्टर के हिसाब से देखें तो जिसमें दो से ज़्यादा गुणनखंड है, जिसके दो से ज़्यादा गुणनखंड है वो हमारी यौगिक संख्याएं हो सकती हैं। जैसे अब इसमें क्या क्या हो सकता है, तो यहाँ पे क्लियर है, जो बच गया था चार, जो बच गया था छः, आठ, नौ, इस प्रकार से। जैसे इसमें क्या क्या हो गया बाबू, चार, छः, आठ, नौ, दस, बारह, फिर चौदह, फिर पंद्रह, फिर सोलह, इसी तरह से आते चला जाएगा अनंत तक। यानी कि चार हो गया, क्योंकि पहले दो तीन तो पहले ही इसमें हो चुके हैं, चार बच गया, पाँच तो हो नहीं सकता है, छः बच गया, सात तो हो नहीं सकते क्योंकि वो उसमें है, तो आठ बच गया, फिर नौ उसमें नहीं था ये हो गया, दस इसमें हो गया, ग्यारह नहीं हो सकता था वो तो उसमें हो गया तो बारह हो गया, तेरह नहीं हो सकता था चौदह, इसी तरह से <coughs> आगे कंटिन्यू होते जाएगा। तो ये क्या हो गई यौगिक संख्याएं। अब इसमें एक खास बात फिर क्या ध्यान देना है, यही सब छोटी छोटी पॉइंट्स है जो दिक्कत करती हैं कि यौगिक संख्याओं में विषम संख्याएं भी हो सकती हैं। यौगिक संख्याओं में विषम संख्याएं भी हो सकती हैं, यानी कि यौगिक में सम और विषम दोनों हो सकती है। इस हिसाब से तो सम और विषम यहाँ पे भी हो गया है ना, भाज्य में एगो सम तो आ गया है, लेकिन इसमें बस कंडीशन ये है कि ये एक ही है, लेकिन यहाँ पे विषम संख्या बहुत से हो सकती हैं, इक्कीस भी आ जाएगा, सत्ताईस भी आ जाएगा ना, तैंतीस, तो इस तरह से इसमें क्या हो जाएगा, बहुत सारे हो जाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं, आइए अब देख लेते हैं एक, जब स जब अभाज्य संख्या देख लिए हैं तो यहाँ पे एक सह अभाज्य संख्याओं के बारे में भी थोड़ा समझ लिया जाए। सह अभाज्य यानी कि को प्राइम नंबर्स जो हैं, को प्राइम नंबर्स जो हैं इनके बारे में देख लेते हैं ये क्या है। तो सह अभाज्य, अभाज्य जो जानते हैं उसी से कनेक्टेड है। सह अभाज्य क्या होता है, ऐसे जोड़े या ऐसे जोड़े भी नहीं, अगर दो तीन का भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि ऐसी संख्याएं सह अभाज्य संख्याएं कहलाएंगी जिनका मासा जो निकाला जाए ना एच सी एफ वो वन हो।
या आसान भाषा में ऐसे कह सकते हैं, ऐसी संख्याएं जिनके बीच में केवल अगर कॉमन निकाला जाए तो सिर्फ एक कॉमन हो, उसके अलावा कोई भी चीज़ कॉमन नहीं होना चाहिए, वो हमारे सहअभाज्य कहलाएंगे। जैसे आप देखें तो सात से आठ का देख लीजिए। अब सात और आठ ये जो जोड़ा है ये सहअभाज्य का जोड़ा है। क्यों? क्योंकि सात और आठ में केवल कॉमन अगर कुछ है तो एक। अब अब कोई बच्चा अगर ऐसे कर रहा होगा कि आठ में से सात गया, एक वाला सर कह रहे हैं क्या, ये वाला एक बात नहीं हो रहा है। यानी कि सात बट्टा आठ अगर लिखा गया तो आप इसे कटा सकते हैं, हाँ कटा सकते हैं, एक सत्ते सात और एक अठे आठ, फिर आ गया सात बटे आठ, यानी कि सिर्फ एक से कट सकता है। फॉर एग्जाम्पल आपको अगर चार बट्टा छः लिखे गए हो तो आप इसे दो दूनी चार और दो तीन छः कटा दिए कि नहीं, तो इन दोनों में दो कॉमन हो गया कि नहीं, तो ऐसी संख्याएं अभा-, सहअभाज्य के लिस्ट में नहीं आएंगी। यानी कि चार और छः को हम सह अभाज्य नहीं कह सकते हैं क्योंकि इनके बीच में एक के अलावा दूसरा भी कॉमन है। हमें किसे कहना है, सिर्फ जिसमें एक के एक ही कॉमन हो। अब जैसे आप कुछ भी पाँच और नौ को कह सकते हैं, पाँच और नौ में एक के अलावा कोई कॉमन है क्या, नहीं, पाँच और नौ का एचसीएफ निकालेंगे तो केवल एक ही होगा। तो ये सभी क्या हो सकते हैं, ये सभी सहअभाज्य हो सकती हैं। तो इस तरीके की जितनी भी संख्याएं हैं वो सभी सहअभाज्य हो सकती हैं। सात नौ हो सकता है, सात दस हो सकता है, ठीक है। इस तरह की जितनी भी सभी संख्याएं आएंगी वो क्या कहलाएंगी, सहअभाज्य। यानी कि जिन संख्याओं के बीच में केवल एक कॉमन हो, यानी कि उनके बीच में कॉमन एक के अलावा और कुछ भी नहीं होना चाहिए, एक के अलावा वो किसी से नहीं कटने चाहिए, तो वो हमारे क्या कहला देंगे, सह अभाज्य हो जाएंगी, ठीक है। तो ये छोटी सी बात है, इस पर कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो आज के क्लास में हम लोग बेसिक बातों को समझे हैं और इन्हीं बेसिक बातों के साथ आज के क्लास को हम लोग एंड किया जाए। इसको और भी डीप में जाया जा सकता है, पर एकदम से उतना भी जरूरत नहीं है क्योंकि काफ़ी हद तक काफ़ी नीचे से हम लोग चले हैं। तो अब उससे भी ज़्यादा नीचे तक जाने का जब जिसे नहीं होता है कि संख्याओं को एकदम और गहराई से और पूरा चीज़ों को और टाइम से समझा जाए तब वो जाया जाता है, पर उतना ज़रूरत नहीं है। अब जैसे इसमें काल्पनिक संख्याओं का कोई काम नहीं था तो उसके बारे में जानना क्या ज़रूरत है। और भी कुछ कुछ चीज़ें जिनका काम उतना नहीं है तो उनको झूठ मूठ का टाइम लगाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, इसलिए उनको स्किप किया गया। बाकी ये आपको जितनी भी चीज़ों की ज़रूरत है वो सभी कवर एकदम आराम से और एकदम ढंग से कर दिए गए हैं। आप इन पे कमांड कर लीजिए। और अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे जो हम लोग का महत्वपूर्ण टॉपिक होगा। अब आप इस वीडियो को एक ही काम कीजिए, अपने सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए जिससे कि उन बच्चों का भी काम हो जाए। और हम लोग इसमें मैंने पहले ही कहा है कि ज़रूरत आगे पड़ेगा तो क्लासेस को डबल कर दिए जाएंगे, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है, बस मेहनत करते चलिए। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।